नमस्कार, मैं Saroj Kumari, सह आचार्य राजनीति विज्ञान, राजकीय महाविद्यालय नोहर। आज हम BA Part First के पेपर फर्स्ट के अंतर्गत टॉपिक व्यवहारवाद का उदय एवं विकास तथा विकास के कारण या उदय के कारण पढ़ेंगे। व्यवहारवाद का टॉपिक कर रहे हैं अब इन दिनों हम, तो आज पढ़ेंगे व्यवहारवाद का उदय एवं विकास तथा उसके कारण क्या रहे। तो व्यवहारवाद प्रमुख रूप से द्वितीय विश्व युद्ध के पश्चात विकसित हुआ, लेकिन इसके पहले भी अनेक विचारकों की रचनाओं में व्यवहारवाद के दर्शन हमें होते हैं। तो पहले हम पढ़ रहे हैं व्यवहारवाद का विकास किस प्रकार से हुआ। व्यवहारवाद का प्रारंभ 1908 में ग्राहम वाल्स की रचना ह्यूमन नेचर इन पॉलिटिक्स और ए एफ बेंटले की रचना the process of government पुस्तकों से हुआ। ग्राहम वाल्स की ह्यूमन नेचर इन पॉलिटिक्स और ए एफ बेंटले की the process of government पुस्तकों से इसका प्रारंभ माना जाता है। इसके बाद 1925 में प्रकाशित चार्ल्स मरियम की रचना new aspects of politics, Charles Merriam की जो 1925 में प्रकाशित हुई रचना जिसका नाम था न्यू एस्पेक्ट्स ऑफ पॉलिटिक्स, को इस दिशा में एक महत्वपूर्ण चरण के रूप में कहा जा सकता है। यानी ग्राहम वाल्स, ए एफ बेंटले और चार्ल्स मरियम ये व्यवहारवाद के प्रारंभ के जो विचारक हैं उनमें माने जाते हैं। इनकी रचनाओं को आधारभूत रचनाओं में के रूप में माना जाता है। अमेरिका का शिकागो विश्वविद्यालय इसका गढ़ बन गया, यानी अमेरिका के राजवैज्ञानिकों का सबसे ज़्यादा योगदान माना जाता है व्यवहारवाद में। उन्होंने ही इसका रिसर्च अनुसंधान प्रारंभ किया और गढ़ बन गया अमेरिका का शिकागो विश्वविद्यालय। इसके साथ साथ Political science एसोसिएशन और सोशल साइंस रिसर्च काउंसिल तथा Political science एसोसिएशन और सोशल साइंस रिसर्च काउंसिल तथा फोर्ड, कार्नेगी और रॉकफेलर जैसी संस्थाओं ने व्यवहारवाद के विकास में सहयोग दिया। Political science association, social science research council, Ford, Carnegie और रॉकफेलर जैसी संस्थाओं या एसोसिएशंस ने भी राजनीति विज्ञान में व्यवहारवादी अध्ययन को प्रोत्साहन दिया, सहयोग दिया, योगदान दिया और व्यवहारवाद का विकास होता रहा, व्यवहारवाद का विकास हुआ। तो अमेरिका का Political science एसोसिएशन, अमेरिका का शिकागो विश्वविद्यालय और अन्य कई संस्थाओं ने आर्थिक सहायता भी दी और अन्य सहयोग दिया, जिससे राजनीति विज्ञान में व्यवहारवादी अध्ययन प्रारंभ हुआ और अध्ययन को गति मिली। अब पढ़ते हैं व्यवहारवादी अध्ययन या व्यवहारवाद का उदय एवं विकास जो हुआ उसके पीछे क्या कारण रहे, किन कारणों से व्यवहारवादी अध्ययन राजनीति विज्ञान में प्रारंभ हुए। तो उसके लिए कई कारण उत्तरदायी रहे हैं, जिनमें सबसे महत्वपूर्ण, सबसे प्रमुख और पहला कारण आता है परंपरागत अध्ययन पद्धतियों के प्रति असंतोष। प्रमुख कारणों में आता है परंपरागत अध्ययन पद्धति, यानी जो परंपरागत दृष्टिकोण राजनीति विज्ञान के अध्ययन का था वो अधिक वैज्ञानिक नहीं था, वो सैद्धांतिक अध्ययन पर जोर देते थे, वर्णनात्मक अध्ययन पर जोर देते थे और उसके कारण जो है स्वयं राजवैज्ञानिकों को ये अनुभव हुआ कि हम अपने अध्ययन द्वारा या हम अपने जो पुराना तरीका है हमारा अध्ययन का, उसके द्वारा आधुनिक समय में या कहें तो आधुनिक अध्ययन उससे नहीं कर पा, कर सकते हैं, या जो आधुनिक चुनौतियाँ उस समय की उपस्थित थी उनका समाधान हम परंपरागत अध्ययन द्वारा नहीं कर पाएंगे। इसलिए स्वयं ही एक तरह से राजवैज्ञानिकों ने अनुभव किया कि हमें आधुनिक बनना पड़ेगा, हमें अधिक व्यवहारिक बनना पड़ेगा। तो परंपरागत जो दृष्टिकोण था, परंपरागत जो अध्ययन का तरीका था, उसमें क्या कमी उनको नजर आई देखते हैं। जिसमें प्रथम आता है राजनीति शास्त्रियों ने देखा कि शासन के नीति निर्माण एवं निर्धारण के स्तर पर राजनेताओं को तो सम्मानजनक स्थान दिया जाता था, राजवैज्ञानिकों को नहीं। यानी उनका सबसे पहली शिकायत उनकी स्वयं से ही थी कि नीति डिसीजन मेकिंग में, नीति निर्धारण में राजनीति शास्त्रियों को महत्व नहीं दिया जाता था, जबकि राजनेताओं को, जो राजनीति से विशेष रूप से जो राजनीति के कहें तो जिनको ज्ञान हम राजवैज्ञानिकों से कम ही मान सकते हैं राजनेताओं का, फिर भी उनको महत्व दिया जाता था निर्णय में, नीति निर्धारण में, राष्ट्र की नीतियों के निर्धारण में राजनेताओं को महत्व दिया गया, राजवैज्ञानिकों को नहीं। ये पहला असंतोष जो है राजवैज्ञानिकों के दिमाग में आया। दूसरा है, राजनीति विज्ञान में सैद्धांतिक अध्ययन पर ही बल दिया जाता रहा, जो पर्याप्त नहीं था। यानी सिर्फ सैद्धांतिक अध्ययन पर ही, जो व्यवहारिकता से जिसका जुड़ाव नहीं था या जिसके पीछे रिसर्च नहीं थी, ऐसे काल्पनिक अध्ययन और सैद्धांतिक अध्ययन पर जोर राजवैज्ञानिकों द्वारा दिया जाता रहा परंपरागत अध्ययन पद्धतियों द्वारा, जो कि अब समय के अनुरूप अपर्याप्त लगी। तीसरा कारण था, दो महायुद्धों के बीच के काल में फांसीवाद, नाजीवाद, प्रजातिवाद प्रजातिवाद और एक एकाधिकारवादी इन प्रवृत्तियों का विकास हुआ। उसके कारण एवं समाधान परंपरागत दृष्टिकोण द्वारा प्रदान नहीं किए जा सकते थे। यानी प्रथम और द्वितीय विश्व युद्ध के बीच में फांसीवाद, नाजीवाद और अन्य एकाधिकारवादी प्रवृत्तियों का जो अत्यधिक विकास हुआ, उसके क्या कारण रहे, उनका समाधान किस प्रकार से हो सकता है, इसके कोई संतुलित जो है उत्तर जो है संतुलित उत्तर इसका परंपरागत अध्ययन पद्धतियों में नहीं दिया जा सका। और चौथा कारण था, विषय का अध्ययन वर्णनात्मक, दार्शनिक, संस्थागत, औपचारिक, कानूनी एवं ऐतिहासिक पद्धतियों पर जोर देने देता था, जो बदलती परिस्थितियों में अप्रासंगिक हो गया था। यानी कहने का तात्पर्य है कि सैद्धांतिक, तुलनात्मक, ऐतिहासिक, संस्थागत अध्ययन जो परंपरागत दृष्टिकोण द्वारा किया गया, वो बदलती परिस्थितियों के हिसाब से सही नहीं था या अप्रासंगिक था। तो ये पहला कारण था परंपरागत अध्ययन पद्धतियों के प्रति असंतोष। दूसरा है अन्य सामाजिक विज्ञानों से प्रेरणा, यानी व्यवहारवाद के उदय के लिए जो कारण देख रहे हैं हम, तो दूसरा आता है अन्य समाज विज्ञानों से प्रेरणा। अन्य सामाजिक विज्ञानों में अध्ययन के नवीन तरीकों और उपकरणों के प्रयोग को प्रोत्साहन मिला, तो राजनीति शास्त्र भी इससे अछूता नहीं रहा और उन्होंने भी एक नवीन तरीका अपनाया राजनीति विज्ञान के अध्ययन का। जैसा कि रॉबर्ट डहल ने लिखा है कि व्यवहारवाद एक ऐसा आंदोलन है जिसका उद्देश्य राजनीतिक अध्ययन को आधुनिक मनोविज्ञान, समाजशास्त्र और अर्थशास्त्र में विकसित सिद्धांतों, पद्धतियों, खोजों और दृष्टिकोणों के निकट संपर्क में लाना है। यानी राजनीति विज्ञान से भी पहले अन्य समाज विज्ञानों में मनोविज्ञान, अर्थशास्त्र, समाजशास्त्र, इनमें अनुसंधान हो रहे थे नई नई तकनीकों का प्रयोग इन विषयों में हो रहा था। तो राजनीति विज्ञान भी उससे अछूता नहीं रहा और उन्होंने भी इन विषयों से प्रेरणा लेकर के राजनीति विज्ञान में भी आधुनिक अध्ययन प्रारंभ किए और उनसे भी तकनीकें ली तथा उनका सहयोग भी किया। तो अन्य समाज विज्ञानों में जो हो रहा था तो राजवैज्ञानिकों को भी लगा कि जब अन्य समाज विज्ञान वैज्ञानिक बनने का प्रयास कर सकते हैं या उनका अध्ययन अधिक व्यवहारिक हो सकता है, अधिक अनुभववादी हो सकता है तो राजनीति विज्ञान का क्यों नहीं? क्योंकि राजनीति विज्ञान भी एक समाज विज्ञान ही है। तीसरा आता है द्वितीय विश्व युद्ध का प्रभाव। द्वितीय विश्व युद्ध के बाद की जो स्थितियाँ पैदा हुई, उनका भी व्यवहारवाद के उदय में योगदान रहा। युद्धकालीन घटनाओं ने राजनीति शास्त्रियों के मन में यह बात बैठा दी कि राजनीतिक जीवन की जटिलताओं को पूरी तरह समझने के लिए इन संस्थाओं में कार्य करने वाले व्यक्तियों के व्यवहार का अध्ययन करना होगा। यानी द्वितीय विश्व युद्ध के पश्चात जो आर्थिक, सामाजिक और राजनीतिक परिस्थितियाँ संपूर्ण विश्व को झेलनी पड़ी और संपूर्ण विश्व में मानवता को जो हाहाकार झेलना पड़ा और जो हालात द्वितीय विश्व युद्ध के पश्चात संपूर्ण विश्व के हो गए, उनका सामना करने के लिए सभी को एकजुट होकर के प्रयास करने होंगे, ऐसा राजवैज्ञानिकों ने अनुभव किया और एक सैद्धांतिक अध्ययन से ही ऐसा नहीं हो पाएगा, ऐसा उन्होंने माना। तो जो झकझोर देने वाली घटनाएँ द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान हुई और जो समस्याएँ विश्व युद्ध के पश्चात विश्व के सामने उपस्थित हुई, उनका समाधान करने के लिए सभी को सक्रिय होकर कार्य करना पड़ेगा, ऐसा अनुभव राजवैज्ञानिकों ने किया और इस उनका ये प्रयास ही है जिसने राजनीति विज्ञान में नई नई तकनीकों नए नए अध्ययन सामग्री और डेटा के प्रयोग को प्रोत्साहन मिला और व्यवहारवाद का विकास हुआ। तीसरा आता है, चौथा आता है इसके कारणों में नवीन अध्ययन पद्धतियों का प्रयोग। नवीन पद्धतियों जैसे परीक्षण उपकरणों, सर्वेक्षण पद्धतियों, सांख्यिकीय विश्लेषणों, गणितीय प्रारूपों, निदर्शन सर्वेक्षण जैसी प्रविधियों के बढ़ते प्रयोग ने राजनीतिक व्यवहार के अध्ययन को वस्तुनिष्ठ बनाकर व्यवहारवाद का पोषण सहज किया।
यानी नई नई तकनीकें जो अन्य समाज विज्ञानों में प्रयोग की जा रही थी, राजनीति विज्ञान में भी प्रयोग उनका होने लगा। परीक्षण उपकरणों, सर्वेक्षण पद्धतियों, सांख्यिकीय विश्लेषणों, गणितीय मॉडलों, प्रारूपों का अधिकाधिक प्रयोग जब राजनीति विज्ञान में प्रारंभ हुआ और उसका व्यवहारिक राजनीति विज्ञान में प्रयोग भी हुआ तो व्यवहारवाद का अध्ययन जो है उसको पोषण मिला और व्यवहारवादी क्रांति को आगे बढ़ाया जा सका। तो इस प्रकार से आज हमने देखा व्यवहारवाद के उदय एवं विकास के क्या कारण रहे और व्यवहारवाद का उदय जो है वो प्रथम विश्व सॉरी द्वितीय विश्व युद्ध से भी पहले प्रारंभ हो गया था। और जो सबसे पहले विचारक इसके मान सकते हैं हम वो है ग्राम वाल्स, ए एफ बेंटले की रचनाओं में इसके जो है सूत्र हमें मिलते हैं। उसके बाद चार्ल्स मरियम की पुस्तक न्यू एस्पेक्ट्स ऑफ पॉलिटिक्स से इसको गति मिली और अमेरिका के शिकागो विश्वविद्यालय और अन्य संस्थाओं ने इसके विकास में योगदान दिया। और विकास के जो कारण रहे या उदय एवं विकास के जो प्रमुख कारण रहे उनमें अध्ययन रहा परंपरागत अध्ययन पद्धतियों के प्रति असंतोष असंतोष था, अन्य सामाजिक विज्ञानों से प्रेरणा लेना था, द्वितीय विश्व युद्ध का प्रभाव था और नवीन अध्ययन पद्धतियों का प्रयोग जब होने लगा तो व्यवहारवाद के अध्ययन को गति मिली। धन्यवाद।